पिछले तीन दशक से भी ज़्यादा समय से इस देश की राजनीति ने लालू प्रसाद के कद को स्वीकार किया है। लालू प्रसाद भले ही चाहे वो चारा घोटाले में हो या अन्य मामलों में उनकी संलिप्तता को लेकर के उन पर सज़ा हुई हो या उनके परिवार के सदस्यों पे किसी न किसी तरह के आरोप लगे हों या फिर उन पर चार्जशीट दाखिल हो, लेकिन इसके बावजूद भी जहां एक तरफ लालू प्रसाद का नाम बड़ी मजबूती से Bihar के राजनीतिज्ञों में लिया जाता है, वहीं आपको बता दें कि नीतीश कुमार भी कम नहीं हैं। Bihar के ये दो राजनीतिज्ञ जो हैं वो एक दूसरे से बेहतर करने की कोशिश में लगे रहते हैं और इसका सबसे बड़ा बात है कि पिछले पंद्रह सालों तक लालू प्रसाद ने शासन किया, जैसे चाहा वैसे शासन किया। तो वहीं आपको बता दें कि एक तरफ ये तो दूसरी तरफ से नीतीश कुमार ने भी पिछले 18 वर्षों से ज़बरदस्त Bihar में अपने हिसाब से अपनी सरकार चलाई है। जब चाहा जिसे चाहा अपने साथ जोड़ लिया, जब चाहा अपने साथ से दूर कर दिया। लेकिन इन सारी बातों के साथ अब चर्चा इस बात की होने लगी है कि पिछले एक साल से जो महागठबंधन की सरकार चल रही है, 9 अगस्त 2022 को यही वो दिन है जब Bihar की सत्ता में बड़ा परिवर्तन आया था और भाजपा को छोड़ करके नीतीश कुमार ने महागठबंधन के साथ अपनी सरकार बनाई थी और सरकार बनाने के साथ साथ वो काफ़ी खुश नज़र आ रहे थे। इन सारी बातों को लेकर के चर्चाएं तो बहुत सारी थी जिसमें नीतीश कुमार मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बने रहे, लेकिन उनके साथ अब कांग्रेस, राष्ट्रीय जनता दल, हिंदुस्तानी अवाम पार्टी और लेफ्ट के दल शामिल हो गए थे। इस पूरे एक साल के कार्यकाल को अगर देखें तो कहीं ना कहीं नीतीश कुमार ये नज़र आ रहा है कि डोमिनेट कर रहे हैं, लेकिन इन सारी बातों के साथ साथ एक बात और समझ में आई है कि भले ही राष्ट्रीय जनता दल के कोटे के मंत्रियों की किरकिरी हुई है, कई लोगों को इस्तीफा देना पड़ा है, इन सब के बावजूद ये बातें स्थापित हो गई हैं कि लालू प्रसाद ने एक साल में कहीं ना कहीं एक मजबूत खूंटा गाड़ दिया है जिसमें नीतीश कुमार बंधे हुए हैं। नीतीश कुमार को एक बार फिर से वो सपना दिखाया गया है जिस सपने को कई वर्षों से नीतीश कुमार देख रहे हैं। 2013 में यही सपना देख करके नीतीश कुमार एनडीए से अलग हुए थे। उसके बाद से तो ये पूरी की पूरी कहानी बदल गई। आपको बता दें कि नीतीश कुमार और लालू प्रसाद के बीच सब कुछ ठीक और भीतर ही भीतर सब कुछ बदलने की जो ये आपाधापी है उसमें बहुत सारा चीज़ नज़र आ गया है। नीतीश कुमार ने बहुत हद तक कोशिश की है कि वो राष्ट्रीय जनता दल को अपने खूंटे में बांध ले, लेकिन इस बार ये बात साफ नज़र आ रही है कि लालू प्रसाद ने नीतीश कुमार को अपने खूंटे पर बांध लिया है। लालू प्रसाद जिस तरह से सब कुछ सह रहे हैं, बर्दाश्त कर रहे हैं, हमने आपको पहले भी बताया था कि नीतीश कुमार और लालू प्रसाद में सिर्फ अंतर इतना है कि नीतीश कुमार शासक हैं और लालू प्रसाद भी शासक होते हुए अब अपनी स्ट्रेटजी को बदल दिए हैं। उन्होंने देखा है कि भारतीय जनता पार्टी नीतीश कुमार के साथ पिछले सत्रह वर्षों तक किस तरह से रही है।
इन सारी बातों के साथ साथ वक्त आने पर किस तरह से नीतीश कुमार ने अपना एंगल भी चेंज किया है, चाहे वो शराबबंदी का मामला हो या और भी किसी तरह की बातें हो, नीतीश कुमार ने कई बार अपने इरादे बदले हैं तो वहीं कई बार वो एग्रेसिव हुए हैं। इतना ही नहीं, Bihar में एक बार फिर से जंगल राज की बात की जा रही है, लेकिन नीतीश कुमार एक भी शब्द बोलने की स्थिति में नहीं है। ये कोई इत्तेफाक नहीं है कि राजद जदयू की सरकार बनी तो लोगों को फिर से पुराने जंगल राज की याद आने लगी। सरकार बनने के साथ ही एक तरह से अपराध की घटनाओं में बेतहाशा वृद्धि होने हुई है, तो वहीं बैंक लूट, सराफा कारोबारी को टारगेट करना, प्रॉपर्टी डीलरों की हत्या या उन पर उनसे पैसों की मांग करना, लगातार आपको बता दें कि प्रतिदिन एक से दो हत्याएं होती हैं और कई लूट की घटनाएं भी हुई हैं। इसके आंकड़े आपको सरकारी जो दावे हैं उसमें मिल जाएंगे। इसके साथ साथ शिक्षकों को लेकर के भी बहुत सारी बातें हुई, तो आपने देखा कि लाठीचार्ज में भारतीय जनता पार्टी के लोगों को खूब कुटाई की पुलिस ने। इन सारी बातों को लेकर के सबसे महत्वपूर्ण रहा ट्रांसफ़र पोस्टिंग वाला मामला, और ट्रांसफर ट्रांसफ़र पोस्टिंग वाले मामले में जहां एक तरफ खुद स्वास्थ्य विभाग के मंत्री तेजस्वी यादव फंसते हुए नजर आए, तो वहीं सबसे ज़्यादा विश्वास पात्र भूमि राजस्व विभाग के आलोक मेहता पर भी ये धब्बा लगा कि वो ट्रांसफ़र पोस्टिंग में गड़बड़ी कर रहे हैं। इन सारी बातों को दरकिनार करते हुए आपको बता दें कि नीतीश कुमार अपनी सरकार चलाने के लिए जाने जाते हैं। नीतीश कुमार जहां एक तरफ जीरो टॉलरेंस की बात करते हैं, ट्रिपल सी की बात करते हैं, वहीं 1700 करोड़ का पुल भस गया, लेकिन नीतीश कुमार की तरफ से कोई आवाज़ नहीं निकली। इसका सीधा मतलब है कि कहीं ना कहीं नीतीश कुमार को भी इस बात का एहसास हो गया है कि अब उनके पास वो समय है कि वो भी किसी तरह से सर्वाइव करें। जहां एक तरफ दोनों की अपनी अपनी मजबूरियां हैं, तो वहीं सरकार भी मजबूरी में चल रही है। इन सारी बातों को लेकर के एक बात तो साफ नज़र आ रही है कि नीतीश कुमार के इन एक सालों के उपलब्धि में सबसे बड़ी उपलब्धि है, जिसे लालू प्रसाद के को श्रेय देना जरूरी है, कि लालू प्रसाद ने एक ऐसा रास्ता बनाया जिसमें नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी के विरोध में गैर भाजपाई दलों को एकजुट करने का श्रेय भले ही लालू प्रसाद ने नीतीश कुमार को दिया हो, लेकिन शुरुआत नीतीश कुमार के लिए लालू प्रसाद ने किया था। नीतीश कुमार को स्थापित करने और उन्हें सहज बनाने, स्वीकार्य कराने के लिए लालू प्रसाद हर वो एंगल अपना रहे हैं। इसमें लालू प्रसाद का भी फायदा है। उन्हें पता है कि जब Bihar से नीतीश कुमार पलायन करेंगे तब यहाँ उनके पुत्र के लिए जगह बनेगा। इसका सीधा मतलब है कि आने वाले कई दिनों तक अभी ये सब कुछ चलता रहेगा, लेकिन एक साल की उपलब्धि में अगर देखा जाए तो नीतीश कुमार सिर्फ और सिर्फ सरकार चलाए हैं, बाकी का सारा काम जो पहले से चला आ रहा था, जिसकी कल्पना की जा रही थी, जिसकी संभावनाएं व्यक्त की जा रही थी, वो लालू प्रसाद ही कर रहे हैं। इस अवस्था और किडनी का ऑपरेशन कराने के बाद भी लालू प्रसाद पटना में पल, पालथी मारे हुए हैं। इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं Bihar की सरकार में उनकी दखलंदाजी और भले ही एग्रेसिव होकर के नहीं, लेकिन समझा बुझा करके और अपने स्तर से भीतर ही भीतर पूरी तैयारी कर रहे हैं। अब देखना दिलचस्प होगा कि एक साल के बाद जो आने वाला समय है, ये दोनों किस तरह से एक दूसरे के साथ सर्वाइव करते हैं। हालांकि अभी कई ऐसे ट्विस्ट आने बाकी है, लेकिन कहानी का सबसे बड़ा ट्विस्ट ये है कि पिछले 2015 में जब नीतीश कुमार और लालू प्रसाद साथ आए थे तो डोमिनेट नीतीश कुमार ने किया था और जैसे ही लालू प्रसाद ने स्क्रू टाइट करना शुरू किया, उन्होंने गठबंधन ही बदल दिया। एक बार फिर से स्थिति वैसी ही पैदा हो गई है, लेकिन इस बार अंतर सिर्फ इतना है कि लालू प्रसाद स्क्रू सामने से नहीं भीतर ही भीतर टाइट कर रहे हैं और सामने से वो नीतीश कुमार के सामने सरेंडर करके खड़े हैं। इसका फायदा निश्चित रूप से राष्ट्रीय जनता दल को आने वाले समय में मिल सकता है, क्योंकि नीतीश कुमार को सामने कुछ भी नजर आए लेकिन भीतर ही भीतर नीतीश कुमार को खोखला करने की भी तैयारी चल रही है। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ। एक साल के इस उपलब्धि में बहुत अच्छे और बुरे वक्त भी गुजरे हैं, बहुत सारे ट्विस्ट हुए हैं। आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।